Achievers IQ Education में आपका स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम भारतीय राजव्यवस्था के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जानेंगे जो कि हमारी पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं और हमारी आगामी परीक्षाओं के लिए भी महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए चलते हैं पहले प्रश्न पर। और हमारा पहला प्रश्न है, संविधान की दसवीं अनुसूची को संविधान के किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? हमारे ऑप्शन है चौबीसवें या बावनवें या इकसठवें या पिचासीवें। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बावनवें। अगला प्रश्न है, संसद के एक सदन द्वारा पारित और दूसरे सदन में लंबित बिल पर विचार करने के लिए संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कब बुलाई जा सकती है? हमारे ऑप्शन है तीन महीने में या छह महीने में या नौ महीने में या बारह महीने में। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छह महीने में। अगला प्रश्न है, कौन सा व्यक्ति ऐसा हो जो धारा तिरासी आईपीसी के तहत आंशिक रूप से असक्षम माना जाता है? हमारे ऑप्शन है सात वर्ष से ऊपर और बारह वर्ष से कम, या सात वर्ष से ऊपर और दस वर्ष से कम, या सात वर्ष से ऊपर और सोलह वर्ष से कम, या सात वर्ष से अधिक और अठारह वर्ष से कम। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए सात वर्ष से ऊपर और बारह वर्ष से कम। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने मौलिक अधिकारों, अल्पसंख्यकों, जनजातीय और बहिष्कृत क्षेत्रों पर सलाहकार समिति का गठन किया था? हमारे ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू ने, या वल्लभ भाई पटेल ने, या एच सी मुखर्जी ने, या मौलाना आजाद ने। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी वल्लभ भाई पटेल ने। अगला प्रश्न है, इनमें से किसकी सीआरपीसी के प्रावधानों के अनुसार गिरफ्तारी नहीं हो सकती है? हमारे ऑप्शन है निजी व्यक्ति या न्यायिक मजिस्ट्रेट या कार्यकारी मजिस्ट्रेट या सशस्त्र बल के जवान। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी सशस्त्र बल के जवान। अगला प्रश्न है, भारत का संविधान अपने अंतिम अधिकार डॉट डॉट से प्राप्त करता है। हमारे ऑप्शन है भारत के सर्वोच्च न्यायालय से, या भारत की संसद से, या भारत के लोगों से, या भारत की संविधान सभा से। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी भारत के लोगों से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार भारतीय नागरिकों के लिए उपलब्ध है लेकिन विदेशी व्यक्तियों के लिए उपलब्ध नहीं है? हमारे ऑप्शन है अभिव्यक्ति और भाषण की स्वतंत्रता, या कानून के समक्ष समानता, या जीवन और स्वतंत्रता का संरक्षण, या उपरोक्त में से कोई नहीं।
इसका सही आंसर है ऑप्शन ए अभिव्यक्ति और भाषण की स्वतंत्रता। अगला प्रश्न है, किस चार्टर अधिनियम के द्वारा चीन के साथ व्यापार करने वाली पूर्वी भारत की कंपनी का एकाधिकार समाप्त हो गया था? हमारे ऑप्शन है चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे से, या चार्टर अधिनियम 1813 से, या चार्टर अधिनियम 1833 से, या चार्टर अधिनियम 1855 से। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी चार्टर अधिनियम 1813 से। अगला प्रश्न है, न्यायपालिका द्वारा बनाए गए कानून को कहा जाता है। हमारे ऑप्शन है साधारण कानून या केस लॉ या विधि शासन या प्रशासनिक कानून। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी केस लॉ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय संघ के बाईसवें राज्य के रूप में गठित किया गया था? हमारे ऑप्शन है गोवा या अरुणाचल प्रदेश या सिक्किम या तेलंगाना। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी सिक्किम। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का पहला संशोधन किस वर्ष में हुआ था? हमारे ऑप्शन है 1951 में या 1950 में या 1948 में या उन्नीस सौ उनचास में। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 1951 में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस संशोधन के अंतर्गत शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया? हमारे ऑप्शन है 2003 में हुए तिरासीवें संशोधन द्वारा या 2002 में हुए बयासीवें संशोधन द्वारा या 2002 में हुए छियासीवें संशोधन द्वारा या 2003 में हुए सत्तासीवें संशोधन द्वारा। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 2002 में हुए बयासीवें संशोधन द्वारा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में संशोधन के उपरांत अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों की सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और शैक्षिक चिंताओं के लिए सुरक्षा और संरक्षा प्रदान करने के लिए किस निकाय को स्थापित किया गया था? हमारे ऑप्शन है भारतीय विधि आयोग को या राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग को या भाषाई अल्पसंख्यकों हेतु विशेष अधिकारी को या केंद्रीय सतर्कता आयोग को। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आयोग को। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करता है? हमारे ऑप्शन है अनुच्छेद 21 ए या अनुच्छेद 46 या अनुच्छेद उनचालीस या अनुच्छेद 15। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए अनुच्छेद 21 ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत में सर्वोच्च कानूनी पद को संभालता है? हमारे ऑप्शन है महान्यायवादी या महालेखापाल या लेफ्टिनेंट जनरल या सॉलिसिटर जनरल।
इसका सही आंसर है ऑप्शन ए महान्यायवादी। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार में मंत्रियों की परिषद सामूहिक रूप से जिम्मेदार होती है। हमारे ऑप्शन है राष्ट्रपति के लिए या प्रधानमंत्री के लिए या लोकसभा के लिए या संसद के लिए। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी लोकसभा के लिए। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 से 329 निम्न में से किससे संबंधित हैं? हमारे ऑप्शन है अधिकरणों से या चुनाव से या जाति व्यवस्था से या पंचायती व्यवस्था से। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी चुनाव से। अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा ने किस वर्ष में कामकाज प्रारंभ किया? हमारे ऑप्शन है 1945 में या 1946 में या 1947 में या 1948 में। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 1946 में। अगला प्रश्न है, कौन से संशोधन में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द जोड़े गए हैं? हमारे ऑप्शन है 40वें या 41वें या 42वें या 43वें। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी 42वें। आज का अंतिम प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 60 संदर्भित करता है। हमारे ऑप्शन है भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन या राष्ट्रपति की शपथ या राष्ट्रपति पर महाभियोग या भारत का उपराष्ट्रपति। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति की शपथ। यदि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारियाँ यूजफुल लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट जरूर करें। Thank you and thanks for listening.